तो हम आ चुके हैं अपने operating system lecture number one के साथ और इस लेक्चर में हम कवर कर रहे होंगे Operating System होता क्या है, इसकी की फंक्शनलिटीज़ और फीचर्स क्या होते हैं और Types ऑफ Operating System कितने होते हैं, ये सारी चीज़ें इसमें हम कवर कर रहे होंगे। और यहाँ पे GUI और CLI भी आपको पढ़ाया जाता है। GUI और CLI Operating System में फ़र्क क्या है ये भी हम यहाँ पे कवर कर रहे होंगे इन डेप्थ। तो स्टार्ट करते हैं what is Operating System से। पहला क्वेश्चन, Operating System होता क्या है? तो Operating System को हम OS भी कहते हैं और OS का फुल फॉर्म Operating System होता है। तो O stands for operating, S stands for system. तो सिस्टम के साथ ऑपरेट करना Operating System कहलाता है। सबसे पहले इसका नाम हमें कह रहा होता है कि ऑपरेट करना, बात करना, किस चीज़ के साथ बात करना, सिस्टम के साथ बात करना Operating System कहलाता है। अच्छा, और ये एक टाइप का सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम है। डिफरेंट टाइप के सॉफ्टवेयर्स होते हैं और सॉफ्टवेयर हमने यहाँ पे कवर कर रखा है। अगर आप चाहते हो मुझे सॉफ्टवेयर के हवाले से पढ़ना है तो NaseebCodeStudio सर्च कर लें और यहाँ पे आपको fundamentals ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाली वीडियो में ये सारी चीज़ें हमने इन डेप्थ कवर कर लिए हैं। यहाँ पे व्हाट इज़ सॉफ्टवेयर और Types ऑफ सॉफ्टवेयर हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। तो आप इस सिंगल शॉर्ट वीडियो को भी देख सकते हो और अगर आप फुल डिटेल में जाना चाहते हो, आप यहाँ पे fundamentals कवर करना चाहते हो तो आप इस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हो। बाकी इस प्लेलिस्ट में हम क्या-क्या देखने वाले हैं Operating System के प्लेलिस्ट में, वो हम यहाँ पे फर्स्ट वीडियो के इनसाइड कवर कर चुके हैं। एक दफ़ा ज़रूर चेकआउट कर लो इन वीडियोस को और अपना फीडबैक तो मत भूलना, इसमें फीडबैक भी आपको देना चाहिए क्या इंप्रूव करना है और कौन से टॉपिक्स आपको मज़ीद चाहिए होंगे। वीडियो अच्छी लगती है तो कमेंट और लाइक तो ज़रूर करना है। अच्छा, आ जाता है यहाँ पे वापस। डिफरेंट टाइप के Operating System होते हैं। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि एक एप्लीकेशन होता है ऐप सॉफ्टवेयर और दूसरा होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, जो कि सिस्टम के इनसाइड हम यूज़ करते हैं ऐप्स को चलाने के लिए। डिफरेंट टाइप के सॉफ्टवेयर्स होते हैं और Operating System भी एक सॉफ्टवेयर है। लास्ट टाइम हमने इंट्रोडक्शन टू सॉफ्टवेयर में देखा था कि एक ऐप्स होते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जिसे कहा जाता, दूसरा सिस्टम सॉफ्टवेयर जिसे कहा जाता, जो सिस्टम के काम को फुलफिल करता है, रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करता। Operating System एक टाइप का सिस्टम सॉफ्टवेयर है और यही सिस्टम सॉफ्टवेयर हमारा हेल्प कर रहा होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए। नेक्स्ट, इसका काम क्या है? बहुत ही सिंपल सा डेफिनेशन मैंने लिखा है। इसका काम है मैनेज करना, पर किस चीज़ को मैनेज करना? एक्टिविटीज़ को। जितने भी एक्टिविटीज़ होते हैं यूज़र के, हमारे जितने भी एक्टिविटीज़ होते हैं उन सबको कौन मैनेज करता है? Operating System मैनेज करता। कंप्यूटर के इनसाइड हार्डवेयर आप अटैच करते हो तो हार्डवेयर का इंटरफेस, हार्डवेयर को मैनेज करने का काम भी किसका होता है? Operating System का होता है। नेक्स्ट, यहाँ पे हमें बताया जा रहा है कि ये एक सॉफ्टवेयर है जो एक्ट करता है। किसके बेस पे एक्ट करता है? इंटरफेस के बेस पे एक्ट करता है बिटवीन कंप्यूटर हार्डवेयर और यूज़र के बीच में। अब इसका मतलब क्या होगा, तो यहाँ पे देख लें, हम यहाँ पे कंप्यूटर बना लेते हैं और यहाँ पे हम यूज़र को बना लेते हैं। अब यूज़र को क्या आता है, मान लें यूज़र को यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज आती है या तो अरबिक लैंग्वेज आती है। तो अब ज़ाहिर बात है अगर आपको इंग्लिश आती है तो लास्ट टाइम हमने इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर में पढ़ा था कि कंप्यूटर को सिर्फ और सिर्फ ये समझ आता है ज़ीरो और वन, जिसे बाइनरी लैंग्वेज भी कहा जाता। ज़ीरो और वन और इंग्लिश बहुत दूर है, ठीक है। क्या ये यूज़र के साथ बात कर सकता? बिल्कुल नहीं। क्या यूज़र इसके साथ बात कर सकता? बिल्कुल नहीं। तो फिर दरमियान में हमें यहाँ पे एक आला चाहिए होगा, एक डिवाइस या तो एक सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम चाहिए होगा जिसे यहाँ पे ज़ीरो और वन भी आता हो, जिसे यहाँ पे इंग्लिश भी आता हो। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि एक ऐसा सॉफ्टवेयर जिसे ज़ीरो और वन भी आता है, जिसे इंग्लिश भी आता है, वो सॉफ्टवेयर Operating System कहलाता है। तो फिर हम कंप्यूटर के इनसाइड इंस्टॉल करते हैं Operating System को। अब जैसे यहाँ पे Operating System आ गया तो आपका जो क्वेश्चन होता है वो आप Operating System को देते हो, क्योंकि operating system as a interface काम करता है। तो पहले कंप्यूटर आपको दिख रहा होता है, पर जैसे कंप्यूटर ऑन करते हो फिर कंप्यूटर नहीं, फिर आपको Operating System दिखता है। वो इंटरफेस जो आपको मिलता है, user interface UI, वो आपको जनरेट करके यही Operating System दे रहा होता है। तो आप अपना काम सबसे पहले Operating System को देते हो, Operating System आपका काम कंप्यूटर को समझा रहा होता है, और फिर वापस कंप्यूटर उसके बेस पे जो भी रिजल्ट देता है, जो भी आउटपुट देता है, जो भी रिजल्ट देता है, तो वो रिज़ल्ट वापस किसे मिलता है? Operating System को, और वही Operating System UI के ऊपर वो रिज़ल्ट आपको जनरेट करके दिखा रहा होता है। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे Operating System काम करता है। पर आप कहोगे कि Operating System के अलावा भी हम यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस देख सकते हैं, जैसे कि आपका विंडो करप्ट हो गया, मान लें आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो, यहाँ पे कंप्यूटर, और कंप्यूटर के इनसाइड जो Operating System था वो करप्ट हो गया। तो आप नेक्स्ट क्या करते हो, आप चाहते हो कि मुझे अपने कंप्यूटर को बिल्कुल फ्रेश बनाना है, तो आप यहाँ पे जो भी स्टोरेज डिवाइस होगा आपके कंप्यूटर के इनसाइड, मान लो एसएसडी है, आप एसएसडी को फुली फॉर्मेट कर लेते हो। अब फॉर्मेट करने के बाद आप कहोगे कि इसके इनसाइड तो कुछ डेटा है ही नहीं, Operating System भी चला गया, फिर भी हमें यहाँ पे इंग्लिश फॉर्म में एक एरर मिल जाता है कि भाई आपको Operating System इंस्टॉल करना होगा, Operating System मिसिंग है। तो वो जो एरर यहाँ पे शो होता है रिक्वायरमेंट के बेस पे कि हमें यहाँ पे सिस्टम सॉफ्टवेयर दिया जाए, वो एरर कौन शो करता है? कंप्यूटर को तो ज़ीरो और वन आता है। तो फिर यहाँ पे बताता चलो कि यहाँ पे आ जाएगा एक साइड पे यूज़र, यहाँ पे एक साइड पे आ जाएगा कंप्यूटर, और यहाँ पे मैं Operating System लिख लेता हूँ, और यहाँ पे इसके साथ प्लस करूँगा सीपीयू को। किस चीज़ को? सीपीयू को, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अच्छा, तो ये दोनों मिलकर यूज़र का जो काम है कंप्यूटर को समझा रहा होता है, कंप्यूटर के जो काम है वो यूज़र को समझा रहा होता है। तो यहाँ पे इन दोनों के बेस पे आपका पूरा कम्युनिकेशन वैलिड हो जाता है। आप सीपीयू या तो Operating System दोनों में से किसी एक को हटाओगे तो फिर भी आप यहाँ पे कंप्यूटर के साथ वैलिड कम्युनिकेशन नहीं कर सकते। तो ये समझ लो आपका जो लैंग्वेज है, जो भी लैंग्वेज होगा वो कन्वर्ट हो रहा होता है ज़ीरो और वन में, पर किस के बेस पे? Operating System और सीपीयू के बेस पे। तो ये दोनों वह चीज़ें होते हैं जो कंप्यूटर का लैंग्वेज यूज़र के लिए और यूज़र का लैंग्वेज कंप्यूटर के लिए वैलिड बनाता। तो अब जो यहाँ पे ऑपरेट करते हो कंप्यूटर के साथ वो Operating System और सीपीयू के बेस पे चल रहा होता है। अच्छा, नेक्स्ट लाइन में हमें यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये मैनेज करता है हार्डवेयर के रिसोर्सेज को और ये प्रोवाइड करता है हमें सर्विसेज जिसके ऊपर हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं डिफरेंट टाइप के एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स को। और Operating System एसेंशियल और मस्ट है कंप्यूटर के लिए, क्योंकि आपको फंक्शनलिटी देता है। फंक्शनलिटी नहीं मिल रहा है तो Operating System गायब है। Operating System कंप्यूटर के इनसाइड इंस्टॉल कर लो, आपको डिफरेंट टाइप के functionality, डिफरेंट टाइप के फंक्शंस, डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल रहे होते हैं। अच्छा, ये हार्डवेयर और हार्डवेयर को मैनेज करने का ये जो बात हुई है यहाँ पे, इसका मतलब क्या है? तो मैं यहाँ पे कुछ लेयर्स बनाता हूँ आपके लिए। तो यहाँ पे एक लेयर, इस लेयर्स को समझ लो। तो आप यूज़र यहाँ पे बने, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ यूज़र। सबसे पहला लेयर यूज़र का होता है। सबसे पहला लेयर यहाँ पे हमने यूज़र का बनाया। अच्छा, लेयर नंबर टू, तो यहाँ पे एक और लेयर मैं बना लेता हूँ और यहाँ पे इस लेयर में हम लिख रहे होंगे हार्डवेयर को। हम किस चीज़ को लिख रहे होंगे? हार्डवेयर को। एक और लेयर मैं यहाँ पे बना लेता हूँ, ये होगा लेयर नंबर थर्ड। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ OS, operating system. और नेक्स्ट लेयर और लास्ट लेयर आपका यहाँ पे हो रहा होगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ ऐप्स और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के इनसाइड आप डिफरेंट टाइप के टास्क कर सकते हो, जैसे कि टास्क नंबर वन और टास्क नंबर टू और टास्क नंबर थ्री, इसी तरह चलते जाए। अब यहाँ पे सबसे पहले यूज़र यूज़र कंप्यूटर को ओपन करता है और कंप्यूटर को ओपन करता है तो कंप्यूटर को यूज़ करने के लिए वो क्या यूज़ करेगा? ज़ाहिर बात है वो कंप्यूटर को यूज़ करने के लिए हार्डवेयर का यूज़ करता है। तो आप यहाँ पे कंप्यूटर के इनसाइड जितने भी काम करते हो इसके लिए माउस का यूज़ करते हो, इसके लिए कीबोर्ड का यूज़ करते हो। तो कीबोर्ड और माउस के थ्रू आप कंप्यूटर को कमांड्स देते हो, तो ये हार्डवेयर हो गए। हार्डवेयर को कौन मैनेज करता है? नेक्स्ट लेयर हमें बता रहा है कि हार्डवेयर को मैनेज करने का काम Operating System का है। अगर स्क्रीन के ऊपर आपको यहाँ पे कर्सर दिख रहा है जो मैं यहाँ वहाँ मूव कर रहा हूँ, ये कर्सर मुझे कौन देता है? ये इंटरफेस मुझे कौन देता है? ज़ाहिर बात है Operating System. डबल क्लिक करने से क्या आना चाहिए, कीबोर्ड में कीज़ प्रेस करने से क्या आना चाहिए, ये हार्डवेयर के इनसाइड जितने भी चीज़ें होते हैं उनकी functionality को वैलिड कौन बनाता है? Operating system. तो माउस को कंट्रोल करना, कीबोर्ड को कंट्रोल करना, माइक को कंट्रोल करना, सिस्टम बॉक्स को कंट्रोल करना, प्रिंटर, स्कैनर वगैरह को कंट्रोल करना, ये सारा काम Operating System का ही होता है। तो हार्डवेयर को आप यूज़ करते हो, पर हार्डवेयर को मैनेज करने के लिए हम यहाँ पे Operating System का यूज़ करते हैं। तो हार्डवेयर को टोटल Operating System मैनेज कर रहा होता है। Operating System के बाद आप यहाँ पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करते हो और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स के बेस पे आप डिफरेंट टाइप के टास्क करते हो। अब काम करने के लिए मैं यहाँ पे एक एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ, तो क्या मैं डायरेक्ट एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ? नहीं, एप्लीकेशन के ऊपर मैं टास्क कर रहा हूँ, उस टास्क के बेस पे मैं आपके सामने यहाँ पे नोट्स को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, डिफरेंट टाइप के नोट्स बना रहा हूँ। तो क्या मैं डायरेक्ट ऐप्स को यूज़ कर रहा हूँ? नहीं, मैं यहाँ पे यूज़र हूँ और यूज़र क्या यूज़ करता है? हार्डवेयर। तो इस वक्त मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ? मैं यहाँ पे माउस यूज़ कर रहा हूँ। माउस के बेस पे हमें यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर जो चीज़ें मिलती हैं, जो आपके सामने मैं यहाँ पे चीज़ें ड्रा कर रहा हूँ, लिख रहा हूँ, वो कौन मैनेज कर रहा है? Operating System मैनेज कर रहा है। उसके बाद नेक्स्ट माउस के बेस पे आपको एक कर्सर मिलना चाहिए, ये कौन बता रहा है? Operating System बता रहा है। पर ऐप को चलाने के काबिल कौन बना रहा है? ऐप को कौन मैनेज कर रहा है? Operating System मैनेज कर रहा है। किसके इनसाइड या वहाँ मूव करने से कर्सर आना चाहिए, टाइपिंग करने से टाइप होना चाहिए, टेक्स्ट आना चाहिए, तो ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बेस पे आप डिफरेंट टाइप के टास्क कर सकते हो, नोट्स बना सकते हो, टाइपिंग कर सकते हो, गेम चला सकते हो, मैसेजेस कर सकते हो। तो ये डिफरेंट टाइप के टास्क तब वैलिड हो जाते हैं जब Operating System होगा, Operating System आपके ऐप्स को मैनेज कर रहा है। तो ये लेयर्स आपको समझ आ चुका होगा। लेयर नंबर वन यूज़र का होता है, लेयर नंबर टू हार्डवेयर का होता है, यूज़र हार्डवेयर को यूज़ करता और हार्डवेयर किस चीज़ को यूज़ करता है, Operating System को। और Operating System के बेस पे आप एप्लीकेशन को रन करते हो, एप्लीकेशंस को चलाते हो और एप्लीकेशंस के ऊपर आप डिफरेंट टाइप के टास्क परफॉर्म कर रहे होते हो। OS stands for operating system और ये एक टाइप का सॉफ्टवेयर है और सॉफ्टवेयर में से डिफरेंट टाइप के सॉफ्टवेयर होते हैं। ये सिस्टम सॉफ्टवेयर है और इसे हम यूज़ करते हैं मैनेज करने के लिए। क्या मैनेज करने के लिए? एक्टिविटीज़ को मैनेज करने के लिए। किसके एक्टिविटीज़? यूज़र के एक्टिविटीज़। और कंप्यूटर के हार्डवेयर को भी मैनेज करने के लिए हम यहाँ पे Operating System का यूज़ करते हैं। तो हार्डवेयर के बेस पे हम यहाँ पे कमांड देते हैं कंप्यूटर को और वो कमांड कौन मैनेज करता है? Operating system. Next, operating system एक टाइप का सॉफ्टवेयर है जो एक्ट करता है एज अ इंटरफेस। आप और कंप्यूटर के दरमियान में यहाँ पे एक इंटरफेस है और इस इंटरफेस के बेस पे मैं कंप्यूटर को यूज़ कर सकता हूँ। ये इंटरफेस मुझे कौन दे रहा है? ज़ाहिर बात है Operating System दे रहा है। Operating System के थ्रू हम हार्डवेयर के रिसोर्सेज को मैनेज करते हैं और ये हमें प्रोवाइड कराता है डिफरेंट टाइप के एग्जीक्यूशन फॉर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो हम यहाँ पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को तब एग्जीक्यूट कर सकते हैं जब Operating System होगा, नहीं होगा तो हम कंप्यूटर को नहीं चला सकते। इसलिए कहा जा रहा है कि कंप्यूटर के इनसाइड Operating System एसेंशियल है और मस्ट है, क्योंकि ये डिफरेंट टाइप के आपको फंक्शनलिटीज़ दे रहा होता है इनसाइड कंप्यूटर। उम्मीद करता हूँ आपको Operating System का यहाँ पे डेफिनेशन समझ आ चुका होगा। पर अब इसकी फंक्शनलिटी की बात करते हैं कि इसकी कौन से कौन से फंक्शनलिटी है और इनका मतलब क्या होगा। तो सबसे पहले हमें बताया जा रहा process management. Process management मतलब कि जो प्रोसेस जैसे लोडिंग चल रही है, ये चीज़ इतनी कंप्लीट हो गई, इतनी कंप्लीट हो गई, इतनी कंप्लीट हो गई। सीपीयू यूज़ करते हो और सीपीयू को आप कोई काम देते हो तो सीपीयू वो काम कर रहा होता है। तो आप अच्छा सीपीयू अगर लगाते हो, Operating System को दरमियान से आपने हटा लिया, मान लो Operating System है ही नहीं, आपने कोई सॉफ्टवेयर ओपन कर लिया, वो सॉफ्टवेयर यूट्यूब है, आपने यहाँ पे यूट्यूब को ओपन कर लिया तो सीपीयू बिजी हो जाएगा यूट्यूब के साथ। अब नेक्स्ट आप कह रहे हो मुझे यहाँ पे एक और टास्क करना है, मुझे यहाँ पे एफबी को ओपन करना है, फेसबुक को ओपन करना है, तो क्या सीपीयू फेसबुक की तरफ आएगा? नहीं। आपका जो सीपीयू वन साइड पे काम कर रहा होता है, पर इसे इस काबिल बनाना कि ये यहाँ पे टास्क नंबर वन भी कर ले, टास्क नंबर टू भी कर ले, टास्क नंबर थ्री भी कर ले। जब Operating System होगा, Operating System हटा लो, सीपीयू वन चीज़ के साथ, एक सिंगल चीज़ के साथ यहाँ पे बिजी हो जाती है। पहले तो सीपीयू काम नहीं करेगा, पर फिर भी अगर अपने जुगाड़ वगैरह लगा के सीपीयू को इस काबिल बनाया कि वो काम कर ले, पर ज़ाहिर बात है इसे मैनेज करने के लिए Operating System का होना लाजमी है। नहीं होगा तो सीपीयू यहाँ पे सिंगल काम में बिजी रहेगा, दूसरा काम नहीं कर पाएगा। बाकी टास्क को शेड्यूल करना, जैसे कि पहले आपने ये काम करना है, फिर ये काम करना है, तो ये जो काम को शेड्यूल किया जाता है, work number one, work number two, work number three, task number four या वर्क नंबर फोर, तो ये शेड्यूलिंग कौन करता है? ये भी आपका यही Operating System इनसाइड सीपीयू कर रहा होता है। तो सीपीयू के इनसाइड एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोग्राम्स और मैनेज करना प्रोसेसेस को और शेड्यूल करना आपके टास्क को, टर्मिनेशन करना, ये सारा यहाँ पे Operating System का काम है और Operating System की फंक्शनलिटी है।
नेक्स्ट, मेमोरी को मैनेज करना। अगर कोई पिक्चर आप डाउनलोड करते हो उसे कितना साइज़ मिलना चाहिए और कहाँ पे डाउनलोड होना चाहिए, कहाँ पे स्टोर होना चाहिए, ये memory management कौन करता है? Operating system. रैम के ऊपर आप काम कर रहे हो तो इतना रैम है आपके पास और इस रैम के ऊपर इतना जगह पहले काम को मिलना चाहिए, इतना जगह दूसरे काम को मिलना चाहिए, इतना जगह तीसरे काम को मिलना चाहिए। तो ये मैनेजमेंट कौन कर रहा है? Operating System कर रहा है। तो फाइल मैनेजमेंट भी यहाँ पे Operating System के की Functions में आ जाता है। Operating System आपके फाइल्स को भी यहाँ पे मैनेज कर रहा होता है। और device management, डिवाइस को भी यहाँ पे कौन मैनेज करता है? ज़ाहिर बात है यहाँ पे Operating System ही मैनेज करता है। डिवाइस लाइक मॉनिटर, मॉनिटर के ऊपर इंटरफेस आना चाहिए, कीबोर्ड से कोई की प्रेस करने से वही की आनी चाहिए, माउस के बेस पे आपको ये कर्सर मिलना चाहिए, प्रिंटर से ये चीज़ प्रिंट होना चाहिए, ये सारी फंक्शनलिटी और इन सभी चीज़ों को तरतीब देना device management कहलाता है। यूज़र को इंटरफेस देना, ये इंटरफेस दिख रहा होगा जिसमें यहाँ पे आइकन्स आ जाते हैं, नीचे टास्क बार आ जाता है और यहाँ पे बैकग्राउंड आ जाता है, यहाँ पे आपका नोटिफिकेशन बार और सिस्टम ट्रे आ जाता है। नेक्स्ट और लास्ट, यहाँ पे सिक्योरिटी कौन देता है यूज़र को और यूज़र के कंप्यूटर को एक्सेस करना, फाइल्स को एक्सेस करना, फाइल्स को वायरस से बचाना और फाइल्स को प्रोटेक्ट करना, इस टाइप के जो सिक्योरिटीज़ होते हैं ये सिक्योरिटी कौन दे रहा होता है? आपके कंप्यूटर के इनसाइड्स, आपके डेटा को, आपके फाइल्स को और आपके कंप्यूटर को Operating System दे रहा होता है। पासवर्ड लगाना है, कौन देता है ये functionality? Password, operating system. अच्छा, वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन, अगर आप विंडो टेन यूज़ करते हो, विंडो टेन यूज़ करते हो तो वायरस से कौन बचाता है आपके कंप्यूटर को? Operating System बचाता है। अगर ड्राइव को इंक्रिप्ट करना है तो ये इंक्रिप्शन का ऑप्शन कौन देता है? Operating System देता है। ठीक है, तो डिफरेंट टाइप के ये आपको यहाँ पे सिक्योरिटी देता है और कंप्यूटर को एक्सेस करने के लिए ये कंट्रोल्स भी आपको दे रहा होता है। तो ये समझ लो Operating System के बिना कंप्यूटर कुछ भी नहीं है। यहाँ पे एक और चीज़ आ रही है user interface के इनसाइड, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है GUI और GUI stands for graphical user interface, और एक और है यहाँ पे CLI, CLI stands for command line interface. तो एक दफ़ा बात करते हैं डिफरेंट टाइप के Operating System होते हैं, जैसे कि डेस्कटॉप Operating System जिसमें Windows, Mac operating system, Linux operating system आ जाता है। विंडोज़ एम एस वालों ने बनाया, माइक्रोसॉफ्ट वालों ने, मैक आईफोन वालों ने, एप्पल वालों ने बनाया, लिनक्स किसी और कंपनी का है। मोबाइल Operating System, आप मोबाइल के इनसाइड दो Operating System यूज़ करते हो, एक एंड्रॉयड ऑपरेट एक एंड्रॉयड Operating System और दूसरा आईओएस Operating System. तो अगर आप आईफोन जैसे मोबाइल को यूज़ करते हो तो उसके इनसाइड आपको operating system iPhone operating system मिलता है, और अगर आप बाकी जैसे सैमसंग, इन्फिनिक्स वगैरह, तो उसके इनसाइड आपको यहाँ पे एंड्रॉयड Operating System मिल रहा होता है। ये फिर आईफोन वालों ने बनाया है, ये भी आईफोन और एप्पल वालों ने बनाया है। तो ये किसने बनाया है? एंड्रॉयड। एंड्रॉयड गूगल का Operating System है, ये गूगल का बनाया हुआ Operating System है फॉर मोबाइल, ये मोबाइल के लिए बना हुआ है। सर्वर Operating System, सर्वर जहाँ पे आपका डिफरेंट टाइप का डेटा स्टोर हो रहा होता है वेबसाइट के हवाले से, सॉफ्टवेयर के हवाले से, तो वो सर्वर, और सर्वर के इनसाइड भी Operating System का यूज़ किया जाता है। तो विंडोज़ सर्वर होता है, लिनक्स सर्वर होता है, यूनिक्स सर्वर होता है वगैरह। कुछ और डिवाइसेस भी आप यूज़ करते हो, वो डिवाइसेस कौन से हैं? जैसे कि राउटर।
राउटर एक नेटवर्क डिवाइस है। एटीएम यूज़ करते हो पैसे निकालने के लिए। अच्छा, यहाँ पे इंटरनेट ऑफ थिंग जैसे डिवाइसेस आप यूज़ करते हो तो इन टाइप के डिवाइसेस के लिए भी एक Operating System की नीड होती है और वो Operating System कौन सा होगा? एम्बेडेड Operating System. जैसे एटीएम के इनसाइड आपको बताया जाता है आपके अकाउंट में कितने पैसे, तीस हज़ार रुपये है, बीस हज़ार रुपये है, आपने इतने विड्रा कर लिए, इसके बाद आपके पैसे दस हज़ार बच गए या वगैरह। तो आपको ये जो इन्फॉर्मेशन दिया जाता है, आपके पैसों को मैनेज किया जाता है, ये कौन करता है? एटीएम के inside embedded operating system. Internet of thing different type के डिवाइसेस होते हैं, जैसे यहाँ पे फिंगरप्रिंट के लिए, जैसे नेशनलिटी के बेस पे आपके सामने एक डिवाइस रखा जाता है कि चलो यहाँ पे फिंगर लगा लो। जब आप यहाँ पे फिंगर लगाते हो तो इसके बेस पे आपका फिंगर यहाँ पे स्कैन होता है और आपका डिटेल पूरा यहाँ पे आ जाता है। और आपका आइडेंटिटी स्कैन करने के लिए जो डिवाइस यूज़ किया जाता है, इसके इनसाइड भी एक Operating System यूज़ की जाती है और वो Operating System कौन सा होगा? एम्बेडेड Operating System. तो ये थे आपके पास चार डिफरेंट टाइप के Operating System जिसे हम डिफरेंट टाइप के डिवाइसेस के अकॉर्डिंग यूज़ कर रहे होते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे डेस्कटॉप पढ़ रहे हैं। डेस्कटॉप मतलब लैपटॉप, कंप्यूटर, और लैपटॉप और कंप्यूटर के इनसाइड हम विंडो को यूज़ करते हैं, मैक Operating System को यूज़ करते हैं, लिनक्स को यूज़ करते हैं, काली लिनक्स को यूज़ करते हैं, वन टू को यूज़ करते हैं। एक दफ़ा समझते हैं डेस्कटॉप Operating System के इनसाइड डिफरेंट टाइप के विंडोज़ होते हैं, डिफरेंट टाइप के मैक Operating System होते हैं, डिफरेंट टाइप के लिनक्स Operating System होते हैं अकॉर्डिंग टू वर्जन्स। तो मैं यहाँ पे विंडोज़ के डिफरेंट टाइप के जो वर्जन्स होते हैं वो दिखाता चलूँ। तो आप यहाँ पे क्लिक करके आ सकते हो, सिंपल विकीपीडिया के इनसाइड सर्च कर लो। आपने सर्च करना होगा विंडोज़ वर्जन हिस्ट्री, तो आपको ये हिस्ट्री दिखाई जाएगी। अब इस हिस्ट्री के इनसाइड देख लो, यहाँ पे Operating System कब से लॉन्च हुए, माइक्रोसॉफ्ट ने Operating System कब बनाए। 1985 से Operating System चल रहे हैं डिवाइसेस के इनसाइड। और 1985 में सबसे पहला Operating System जिसे एम एस डॉस भी कहा जाता, क्या कहा जाता? M S DOS. M S DOS मतलब माइक्रोसॉफ्ट डिस्क Operating System. और disk operating system as a CLI काम कर रहा था। तो CLI क्या होता है अभी कुछ देर में आपको समझ आ जाएगा, CLI और GUI क्या होता है। और नेक्स्ट पे ये वर्जन चलता चलता गया, तो देख लो इसके इनसाइड भी डिफरेंट टाइप के वर्जन आए, जैसे विंडोज़ 1.01, फिर विंडोज़ 1.02 आ गया, फिर विंडोज़ इसके बाद 3 आ गया, और इसके बाद विंडोज़ एन टी, फिर विंडोज़ 3.11 और विंडोज़ 3.2 और फिर विंडोज़ एन टी 3.5। और इसके यहाँ पे डेट भी चेक कर सकते हो, 1994 में ये विंडोज़ चल रही थी। 1995 में विंडोज़ 95 लॉन्च हुआ और डेट के अकॉर्डिंग उसका नाम भी यहाँ पे 95 रखा गया। और इसके बाद यहाँ पे फिर विंडोज़ 90 था और 1996 में ये विंडो लॉन्च हुई, और फिर विंडोज़ 98 और इसका नाम भी यहाँ पे विंडोज़ 98 रखा गया क्योंकि 1998 में ये वाली Operating System माइक्रोसॉफ्ट वालों ने लॉन्च कर लिया। और इसके अलावा यहाँ पे विंडोज़ 2000 लॉन्च हुआ और जिसे विंडोज़ एन टी 5.0 भी कहा जाता है। 2000 में ये वाली विंडो लॉन्च हुई। और इसके अलावा यहाँ पे नीचे आ जाए विंडोज़ XP लॉन्च हुआ, और कब लॉन्च हुआ ये 2001 में विंडोज़ XP लॉन्च हुआ। फिर विंडोज़ XP कब तक चला, 2005 तक चला। और इसके बाद एक और वर्जन आया जिसे नाम दिया गया विंडोज़ विस्टा, और विंडोज़ विस्टा 2007 में आया। और 2007 और 9 के बीच में विंडोज़ विस्टा चलता गया और फिर विंडोज़ 7 आया 2009 के बाद। और फिर 2009 और 12 के बीच में विंडोज़ 7 चलता गया। फिर आया विंडोज़ 8। अब विंडोज़ 8 लोगों को ठीक से पसंद नहीं आया, फिर यहाँ पे इसके अलग वर्जन लॉन्च हुए जैसे कि विंडोज़ 8.1, विंडोज़ 8.1 प्रो। 2014 के जस्ट बाद फिर आया विंडोज़ 10, और बहुत ही खूबसूरत से फीचर यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वालों ने विंडोज़ 10 के इनसाइड दिए थे। 2015 में विंडोज़ 10 आया और विंडोज़ 10 इवन आज भी हम यूज़ करते हैं। मैक्सिमम लैपटॉप और कंप्यूटर के इनसाइड आपको विंडोज़ 10 ही मिल जाता है। और काफ़ी सालों तक हम विंडोज़ 10 को यूज़ करते गए और इसके इनसाइड डिफरेंट टाइप के इसके वर्जन आए और फिर लास्ट में लॉन्च हुआ विंडो 11 और 2021 में विंडो 11 लॉन्च हुआ। और विंडो 11 इवन 2024 में अब तक हम यूज़ कर रहे हैं, तो हम कह सकते हैं कि इस वक्त जो लेटेस्ट वर्जन का Operating System माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से है वो विंडो 11 है। मैक Operating System के भी इसी तरह वर्जन्स होते हैं, लिनक्स का भी है, यूनिक्स का भी है, काली लिनक्स का भी है, उबंटू का भी है। तो वो चेकआउट कर लो। यहाँ पे सिंपल आके जो भी Operating System होगा तो उस Operating System का जो भी हिस्ट्री होगी वो आपके सामने यहाँ पे आ जाती है। अब यहाँ पे समझते हैं कि GUI और CLI दोनों में फ़र्क क्या है। GUI और CLI, अब इन दोनों को समझते हैं। Operating System जो डेस्कटॉप के लिए हम यहाँ पे यूज़ करते हैं जैसे Windows, Mac operating system, Linux operating system, इसे दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। एक होगा GUI और दूसरा होगा CLI। अच्छा, दोनों में फ़र्क क्या है? तो GUI graphical user interface, graphic के इनसाइड क्या होते हैं तो आपको लाइन होते हैं, इसके इनसाइड पिक्चर होते हैं, वीडियो होते हैं, अच्छा, और इसमें डॉट्स होते हैं, इसके साइड लाइन कर्व लाइन होते हैं। तो ये समझ ले जो भी काम आप विंडो के इनसाइड लाइन के बेस पे, पिक्चर के बेस पे, वीडियो के बेस पे आप कर रहे होते हो, वो सारे काम GUI operating system के बेस पे आप करते हो। अगर हम यहाँ पे आ जाएंगे तो देख लो हमें यहाँ पे एक पिक्चर दिखाया जा रहा, राइट क्लिक, एक और पिक्चर आ जाएगा। इस पिक्चर के इनसाइड देख लो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, स्टेप बाय स्टेप ये ऑप्शन पड़ेंगे आगे। राइट क्लिक के इनसाइड भी हमें यहाँ पे पिक्चर के फॉर्म में सारे ऑप्शंस मिलते हैं और डबल क्लिक कर लो फिर एक और एक पिक्चर आ जाएगा और इसके इनसाइड भी जितने ऑप्शंस मिलते हैं आपको पिक्चर की शक्ल में मिल रहे होते हैं, तो ये सारे पिक्चर्स होंगे। तो क्लिक के बेस पे आप जो भी काम करते हो तो हम कह सकते हैं अगर कोई Operating System आप यूज़ कर रहे हो और उसमें मैक्सिमम टाइम आप क्लिक का और माउस का यूज़ करते हो, किस चीज़ का यूज़ करते हो, क्लिक्स का या तो फिर माउस का यूज़ करते हो, मैक्सिमम काम के लिए आप माउस का यूज़ करते हो, तो हम कह सकते हैं उस टाइप के Operating System को हम कौन सा Operating System कहेंगे, GUI operating system, जिसमें क्लिक करने से आपके सामने ऑप्शंस आ जाते हैं। जो Operating System आप माउस के बेस पे यूज़ कर रहे होते हो उन Operating System को हम GUI operating system कहते हैं। अच्छा, नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पे CLI। CLI operating system कौन से Operating System होते हैं? तो अगर यहाँ पे आप माउस सबसे ज़्यादा यूज़ करते हो तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा आप यहाँ पे कीबोर्ड को यूज़ करते हो।
अच्छा, इसके नाम से यहाँ पे पता चल रहा है कि Command Line Interface, जो भी काम आप करते हो उसके बेस पे आपको कमांड आने चाहिए। तो ये जो Operating System है ये कमांड के बेस पे चल रहे होते हैं। कमांड्स नहीं आते तो आप Operating System को एक स्टेप भी आगे नहीं लेके जा सकते। जैसे कोई चीज़ आपने कॉपी पेस्ट करना है तो अगर आप GUI operating system use करते हो तो आप राइट क्लिक करोगे, आपके सामने यहाँ पे टॉप पे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो देख लो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस है, जैसे कॉपी करना, कट करना, तो ये ऑप्शन आ जाता है, डिलीट करना। पर यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता। अगर आप CLI यहाँ पे Operating System यूज़ करते हो तो उसके इनसाइड आपको हर चीज़ के लिए क्या लिखना होता है, कमांड लिखना होता है। हैकर लोग यही सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, CLI interface सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, CLI जो Operating System होता है इसे सबसे ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं। इसी तरह प्रोग्रामर भी इस टाइप के Operating System को सबसे ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे आपका मैक Operating System आ जाता है, मोबाइल का जो Operating System होता है, Android operating system, iOS operating system, तो ये सारे operating system, window operating system, ये सारे GUI operating system होते हैं। और ये जो Operating System है ये सबसे ज़्यादा ईजी है यूज़ करना। अगर आपको Operating System बिल्कुल नहीं आती, कंप्यूटर नहीं आती, तब भी आपको समझ आ जाता है, अच्छा यहाँ पे कुछ पिक्चर से डबल क्लिक कर लो ये ओपन हो जाएगा, राइट क्लिक कर लो ये चीज़ आ जाती है, लेफ्ट क्लिक से सिलेक्शन होती है। तो ये बिल्कुल ईजी है यूज़ करना। तो ईजी टू यूज़ कौन से Operating System होते हैं, GUI। अच्छा, CLI ये थोड़े से हार्ड होते हैं यूज़ करना। इसके लिए आपको सबसे पहले क्या आना चाहिए, कमांड्स आने चाहिए। तो कमांड्स की स्टडी करोगे और उसके बाद आप इसे यूज़ कर सकते हो। मोबाइल जब आप नया नया लेते हो शायद ही आप उसे सीखते हो, आप डायरेक्ट उसे यूज़ करने लगते हो क्योंकि ईजी है। यहाँ पे एक ब्लैक सा इंटरफेस आ जाएगा, जैसे मैं यहाँ पे सर्च करूँगा CMD, तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने। और इस इंटरफेस के ऊपर ये वेट करता है कि भाई टाइप कर लो क्या चाहिए। तो आप टाइप करोगे, कमांड्स टाइप करोगे, कमांड्स वैलिड होंगे तो आपके सामने ये वैलिड काम कर रहा होता है। कमांड्स गलत करोगे तो ये आपको कोई भी काम करके नहीं देंगे। इन जैसे Operating System में लिनक्स आ जाता और काली लिनक्स आ जाता वगैरह। तो CLI में लिनक्स और काली लिनक्स और GUI में window, Mac operating system, iOS operating system, Android operating system आ जाता है। तो सबसे ईजी GUI होता है। सबसे ज़्यादा मुश्किल और ख़तरनाक से कौन से Operating System होंगे, CLI, command line interface.
अगर आप चाहते हो। इन डेप्थ इसे कवर किया जाए, बाकी रोड मैप के अकॉर्डिंग, बाकी जो टूल्स वगैरह होंगे Operating System के, जैसे मैं यहाँ पे विंडो यूज़ कर रहा हूँ और मैं विंडो 11 यूज़ कर रहा हूँ, तो जो टूल्स होंगे वो मैं विंडो के अकॉर्डिंग आपको पढ़ा रहा हूँ। तो आप चाहते हो। कि memory management.